इस पत्ते का दो बूंद रस आपके कान में टपका दो, कान की सारी गंदगी बाहर हो जाएगी, कान में गुनगुनाहट जैसा आवाज आना बंद हो जाएगा, सुनने की शक्ति आपकी दस गुना बढ़ जाएगी। कान में आपको दर्द होता हो या कान में खुजली होना, कान में सनसनाहट जैसा आवाज आना या कान में फुंसी होना, कान में सूजन होना या कान में भारीपन महसूस होना, आपको कान की कोई भी समस्या हो, कान से पानी का बहना, इस तरह की कान की सभी समस्याएं इस वनस्पति के रस से पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, आप देख रहे हैं जीवन संजीवनी health for you ये हिंदी यूट्यूब चैनल। आप सभी का इस चैनल में स्वागत है। कान की समस्या चाहे आपको कोई भी हो, ये जो वनस्पति आपको दिख रही है ये कान की सभी समस्याओं को तुरंत खत्म करने वाली वनस्पति है। कान के मध्य से लेकर गले तक एक यूस्टेशियन ट्यूब होती है। ये यूस्टेशियन ट्यूब कान के बीच एक तरल पदार्थ का उत्पादन करती है। इसमें अगर संक्रमण हो जाता है तो ज्यादा या कम पदार्थ ये उत्पन्न करती है और इससे आपके कान में समस्याएं निर्माण हो सकती है। इसमें आपके कान में आवाज आना या कान में दर्द होना या कान से पानी का बहना, इस तरह की समस्याएं हो सकती है। अगर ये समस्याएं बढ़ गई तो कानों के पर्दे भी फट सकते हैं। आपको चाहे किसी भी तरह की समस्या हो, कान के पर्दे भी आपके फट गए हो तो भी आप इस वनस्पति का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए जो ये वनस्पति आपको दिख रही है ये आयुर्वेद की बेहतरीन दवा है। ये जो वनस्पति आपको दिख रही है इसका नाम है अर्जुन। अर्जुन वृक्ष बोलते हैं इसको हिंदी में, अंग्रेजी में इसको टर्मिनलिया अर्जुना नाम है। इसके पत्ते जो होते हैं आपको दिख रहे हैं अमरूद के पत्ते जैसे होते हैं। अर्जुन साल का प्रसिद्ध आयुर्वेदिक दवा आपको शायद मालूम होगा। ये आयुर्वेद में एक बेहतरीन दवा के रूप में इसकी छाल बहुत प्रसिद्ध है, लेकिन इसके जो पत्ते हैं वो भी बहुत उपयोगी है कान की समस्याओं के लिए। जैसे महाभारत में अर्जुन एक श्रेष्ठ धनुर्धारी थे, वैसे ही अर्जुन ये वनस्पति आयुर्वेद में श्रेष्ठतम है। जैसे अर्जुन का कोई भी तीर अपने निशाने से नहीं चुकता था, वैसे ही ये जो वनस्पति है उसी तरह से समस्याओं को टारगेट करती है और उसे जड़ से खत्म करने के लिए यह काम करती है। तो इस अर्जुन वनस्पति आपको कहीं भी मिल जाएगी। इस अर्जुन वनस्पति के दो पत्ते लाने हैं, ज्यादा पुराने पत्ते आपको नहीं लेने हैं, नए पत्ते का इस्तेमाल आपको करना है। तो इसके दो पत्ते लाने हैं, उसे अच्छी तरह से पीस लेना है और अच्छी तरह से पीस लेने के बाद सूती कपड़े में डालकर दो बूंद रस इसका आपके कान में डालें। ये उपाय आपको सुबह करना है और लगातार पाँच दिन तक करना है। आपकी कान की कोई भी समस्या हो वो जड़ से खत्म हो जाएगी। आपके कान की सारी गंदगी तुरंत बाहर आ जाएगी। आ, इसके लिए आपको कान में कोई भी चीज़ डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये कान की समस्याओं के लिए बेहतरीन दवा है। तो कान की समस्याओं के लिए इसके पत्ते का इस तरह से इस्तेमाल कीजिए, आपकी कान की सभी समस्याएं तुरंत खत्म हो जाएगी। तो ये उपाय आप अवश्य करें और ऐसे ही बेहतरीन उपाय के लिए बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।